हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए मोहित पनेटा आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Tax Gupshup में। होप आप सब सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे, घर पे ही होंगे। इन इसी बेस्ट विशेस के साथ आज की इस डिस्कशन को शुरू करते हैं। आज हम मेनली डिस्कशन करेंगे कि जो डेट एक्सटेंशन एक्सटेंड हुई है उसमें कौन-कौन सी डेट का हमें प्रॉपरली ध्यान रखना है। बहुत सी डेट्स जो हैं एक्सटेंड कब तक हुई हैं, कहीं ऐसा ना हो वो डेट जो है, वो डेट जो एक्सटेंडेड डेट है वो ही टाइम, वो टाइम निकल जाए, तो हमें उन डेट्स का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो उन डेट का ध्यान रखने के लिए हम one by one cover up करेंगे कि कौन-कौन सी डेट कौन-कौन से मंथ के रिस्पेक्ट पे कब तक बढ़ी है। तो आइए शुरू करते हैं वन बाय वन, बिल्कुल ध्यान से हम सारे Notification को दोबारा से रेफर करेंगे। Notification number eight oblique two thousand twenty one से लेकर और Notification fourteen oblique two thousand twenty one, सारे इस Notifications को इसमें कवर अप करेंगे और देखेंगे कि कब तक की हमें डेटों का कौन-कौन सी डेट कौन-कौन से मंथ की है और कौन-कौन से में ध्यान रखना है हमें, और Interest का क्या वेवर है वो भी डिस्कशन करेंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आज की जो डिस्कशन है वो हमारी है वेवर, वेवर ऑफ Interest के रिगार्डिंग। वेवर ऑफ Interest जो कि हम बात करेंगे, वेवर ऑफ Interest किसका हमें वेवर मिला है, Interest का वेवर मिला है, राइट, एंड Late fees, दो हमें वेवर मिले हैं। To the normal tax payer filing return for the monthly. अब हमारे पास दो मोड है basically, monthly, quarterly, right, and composition tax payer के लिए फॉर द पीरियड मार्च और अप्रैल। आइए शुरू करते हैं। Government has granted waiver for the Interest and late fee, ये हमें पता है गवर्नमेंट ने हमें दिया है मंथली क्वार्टरली बेसिस पे कंपोजिशन टैक्स पेयर के लिए, वही सारी बात है। Notification number eight oblique two thousand twenty one, nine oblique two thousand twenty one, कौन सी एक मई दो हज़ार इक्कीस को जो है इशू करी गई। हम देखते हैं कि पहले मार्च दो हज़ार इक्कीस की बात करेंगे, मोर देन फाइव करोड़ और लेस देन फाइव करोड़ वाले केस। मार्च मंथ की, मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी वन जो है, अगर हम बात करें मोर देन फाइव करोड़ वाला केस, मोर देन फाइव करोड़ के केस में ड्यू डेट हमारी क्या बनती है, बीस अप्रैल, फर्स्ट फिफ्टीन डेज जो Interest की, अभी हम बात करेंगे Interest की, फिर हम Late fees की बात करेंगे। तो हम Interest की जब हम बात कर रहे हैं तो फर्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए जो है उसको रिड्यूस करके नाइन परसेंट, जो है एटीन परसेंट से उसको रिड्यूस करके नाइन परसेंट कर दिया गया। नेक्स्ट फिफ्टीन डेज के लिए जो है ये रहेगा एटीन परसेंट और उसके बाद जो है एटीन परसेंट। अगर हम सेकंड कैटेगरी की बात करें अप टू फाइव करोड़ वाले केस में, तो अप टू फाइव करोड़ के केस में बीस अप्रैल उसकी ड्यू डेट बनती है, तो वहां पे जो है पहले पंद्रह दिन के लिए जो है वो बिल्कुल नील कर दिया गया है। अगले पंद्रह दिन मतलब हम बात करें सोलहवें दिन से लेकर तीसवें दिन तक के लिए, तो ऐसे केसेस में उसको नौ परसेंट कर दिया गया और उसके बाद के लिए एटीन परसेंट कर दिया गया। तो इसी तरीके से फर्दर अगर Late fees की बात करें तो Late fees जो है अगर हम मार्च मंथ की देखें तो पाँच मई तक जो है Late fees नहीं लगेगी। और अप टू फाइव करोड़ वाले केसेस में ओरिजिनल ड्यू डेट वही बीस अप्रैल, उसके बाद जो, क्योंकि ये मंथली मोड वाला केस अगर हम कहें तो ऐसे केसेस में भी 20 तारीख हम उसको मान के चल रहे हैं, तो वहाँ पे भी फर्स्ट 15 डेज के लिए जो है उसको उसका Interest नील कर दिया गया। उसके बाद 16 से 30 दिन जो है 18% और उसके बाद जो है 18, जो है उसके बाद 18%। इसकी जो वेवर है वो 20 मई 2021 तक वो जो है Late fees नहीं लगेगी। अब बात करते हैं हम अप्रैल 2021 की, वहाँ पे मोर देन 5 करोड़ वाले केसेस जो रहेंगे 20 मई उसकी एक्चुअल Due date, तो सेम वे में 9% 18% से रिड्यूस करके उसको 9% कर दिया गया, या उसके बाद जो है जो है 18% ही रहेगा। और हम Late fees की बात करें तो 4 जून 2021 तक की Late fees नहीं लगेगी। अप टू 2 करोड़ के केसेस में, अप टू 5 करोड़ के केसेस में जो है ओरिजिनल Due date 20 मई, यहाँ पे भी 18% से रिड्यूस करके पहले 15 दिन के लिए कोई Late fees नहीं लगेगी। उसके बाद 18% से रिड्यूस करके जो है 9% कर दिया गया और बाद में जो है 18%। Late fees की बात करें तो वो वहाँ पे Late fees 19 जून 2021 तक जो है Late fees नहीं लगेगी। अब हम बात करते हैं थ्री बी के बारे में, थ्री बी के क्वार्टरली मोड के बारे में, जहाँ पे Q R M P scheme के, Q R M P scheme opt करी गई होंगी। वहाँ पे मार्च मंथ की बात करेंगे तो मार्च मंथ में थ्री बी क्वार्टरली जिसकी थ्री बी जानी थी, चाहे 22 तारीख कैटेगरी ए स्टेट के केस में, कैटेगरी 1 और कैटेगरी 2 कोई भी स्टेट में जो भी कैटेगरी बी ए स्टेट में फॉल करता हो और कैटेगरी बी स्टेट में फॉल करता हो तो 20 तारीख और 22 तारीख और 24 तारीख रिस्पेक्टिवली उसकी Due date बनेगी। तो वहाँ पे भी पहले 15 दिन के 18 से घटाकर उसको नील कर दिया गया। उसके बाद जो अगले 15 दिन के लिए, मतलब 16वें दिन से लेकर 30वें दिन के लिए जो है 18 की जगह 9% Interest लगेगा और उसके बाद 18% ही लगेगा। Waiver of the late fee 22 मई 2021 तक जो है कोई भी Late fees नहीं लगेगी, 30 दिन की एक्सटेंशन, राइट। अगर हम फर्दर बात करें अप्रैल मंथ की, अप्रैल मंथ में क्या रहेगा, G S T R nine P M T zero six, वहां पे क्या करना है, पच्चीस मई दो हजार, पच्चीस मई दो हजार इक्कीस उसकी due date, original due date की बात करें तो वहां पे भी, वहां पे क्या रहेगा, निल रिटर्न, निल Interest, कोई Interest नहीं लगेगा, 18% सेम ऊपर वाला केस ही है, निल, 18% की जगह कोई Interest नहीं, और यहाँ अगले 15 दिन के लिए 18 की जगह 9% और उसके बाद जो है 18%। और यहाँ पे कोई भी Late fees का वेवर, क्योंकि यहाँ पे जो है क्वार्टरली रिटर्न जानी है, थ्री बी मंथली नहीं जानी, तो अप्रैल मई जून की जो है क्वार्टरली जो है थ्री बी जाएगी। फर्दर अगर हम आगे की बात करें तो इसमें further relaxation for filing C M P zero eight, C M P zero eight, ठीक है, कंपोजिशन के केस में for quarter first sorry fourth quarter for the financial year 2021 instead of eighteen, 18 अप्रैल की जगह उसको जो है बढ़ाकर अप टू थर्ड मई 2021 तक उसको एक्सटेंड कर दिया गया। With nine percent reduce interest between fourth May to eighty eighteen और उसके बाद जो है अठारह परसेंट। सेम ऊपर जो तरीका है उसी तरीके से ही यहाँ पे भी आ, उसी तरीके से बात करी करी गई है। और अगर हम आगे फर्दर देखें तो उसमें हम आगे की Notifications को भी रेफर कर लेते हैं। आगे की Notification जो की बात करती है, Notification नंबर कवर करती है notification ten oblique two thousand twenty one, eleven oblique two thousand twenty one और इसके बाद अगर हम कहें तो notification number twelve oblique two thousand twenty one, thirteen, fourteen, ये Notification इसको ये भी एक मई 2021 को ही Notification आई थी। GSTR-1 मंथली बेसिस पे जो है उसकी अप्रैल मंथ की अगर बात करें, ओरिजिनल Due date 11 मई 2021 से उसको बढ़ाकर 26 मई 2021 कर दी गई। 15 दिन की यहाँ पे एक्सटेंशन अगर हम बात करें नंबर ऑफ डेज की तो, और आईएफएफ में भी सेम वे में अप्रैल मंथ की अगर बात करें तो 13 तारीख उसकी Due date होती है, तो 13 पाँच से यहाँ पे भी 15 दिन ऐड करें, क्योंकि GSTR-1 में 15 दिन ऐड करें तो सेम वे उसका हम उसको छोटा भाई कह सकते हैं आईएफएफ, तो वहाँ पे भी 15 दिन की एक्सटेंशन हो गई। तो इसके बाद फर्दर अगर हम देखें तो इसमें G S T R four, G S T R four की अगर Due date जो कि कम, कम annual, annual return composition tax payer के लिए फाइनेंशियल ईयर 2021 की 30 अप्रैल तक ओरिजिनल Due date जो बनती है उसकी 30 अप्रैल 2021, उसको भी एक महीने बढ़ा दिया गया। यहाँ पे भी 30 डेज हम एक्सटेंशन कहेंगे। G S T R five N R T P के केस में जो कि मार्च अप्रैल के केस में 20 अप्रैल और 20 मई उसकी Due date बनती है, उसको भी फर्दर बढ़ा दिया, इकतीस मई तक उसको एक्सटेंड कर दिया गया। G S T R six I S D के केस में अप्रैल मंथ की 13 मई से बढ़ा के 31 मई कर दी गई। G S T R seven T D S deductor के केस में सेम अप्रैल मंथ की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, तो अप्रैल मंथ में 10 मई उसकी Due date बनती है, उसको भी बढ़ा के 31 मई। और G S T R eight T C S collector के केस में अप्रैल मंथ की अगर बात करें तो 10 मई 2021 से उसकी जो Due date, इन दोनों की जो 10 तारीख की Due date बनती है GSTR-7 और GSTR-8 की, तो यहाँ पे भी इसको भी बढ़ाकर 31 मई 2021। यहाँ पे अगर हम देखेंगे कि सारी एक्सटेंशन, ये सारी एक्सटेंशन जो है 31 मई 2021 तक बढ़ा दी गई है। ये मंथ मई मंथ चल रहा है, ठीक है, मई मंथ में ही 31 तारीख तक इस ये एक्सटेंशन जो है बढ़ाई गई है। तो हमें इस मंथ में जल्द से जल्द इनको भी कवर करना है, ये नहीं है कि एक्सटेंशन हो गई तो हम रिलैक्स्ड हो जाए, तो हमें इनको कवर अप करके क्लोज करना है। I T C zero four की बात करें, और I T C zero four कब होता है? जब प्रिंसिपल, प्रिंसिपल जॉब वर्कर को भेजता है अपना माल, जॉब वर्कर को, ठीक है, या इस या भेजा या इससे रिटर्न हुआ, तो दोनों केसेस में अगर वो उस क्वार्टर के बीच में मूवमेंट होती है ये, तो वहां पे फॉर्म भरना पड़ता है आईटीसी zero four. तो ये फॉर्म फाइल करना पड़ता है। तो यहाँ पे इसकी जो डेट थी quarter fourth quarter for the financial year 2021 की, उसको भी 31 मई तक जो है बढ़ा दिया गया। तो यही बात यहाँ पे करी गई है, the due date of the filing GST GST ITC zero four to be filed by the principal manufacturer for goods send और रिसीव्ड सप्लाइड फ्रॉम जॉब वर्कर और vice versa as the case में भी, ठीक है। वहाँ पे four for the quarter January to March, fourth quarter की यहाँ पे बात करी गई है, ठीक है। फोर्थ क्वार्टर की ड्यू डेट क्या पड़ेगी उसकी, 25 अप्रैल उसकी ओरिजिनल ड्यू डेट को बढ़ा के 31 मई तक। सारी मोस्टली अगर हम देखें तो एक्सटेंशन हमें 31 मई तक जो है मिली, तो हमारी टारगेटेड डेट 31 मई तो है, लेकिन हमें पहले इससे पहले ही पहले जो है इसको सारे इन कंप्लायंसेस को क्लोज करना है, जो उनसे भी हो। माना सिचुएशन जो है इस टाइम पे बिजनेस की फेवरेबल नहीं है, बिजनेस जो है बहुत सारे इम्पैक्टेड है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, लेकिन एज अ प्रोफेशनल कहीं ना कहीं हमें हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है तो हमें जो है अपने जो कंप्लायंसेज हैं वो टाइमली कंप्लाई करने पड़ेंगे, क्योंकि जो एक्सटेंशन मिली है अभी 31 मई तक है, उसके बाद फिर जो है हमें सारी की सारी Late fees वगैरह जो भी consequencies हैं, और अगर इसको हम Interest में जो हमें वेवर मिला है, जो हमें रिड्यूस रेट पे हम Interest पे कर रहे हैं, 18 की जगह हम या तो 19 करना पड़ रहा है और 18 की जगह हमें कई जगह पे नील रेट, नील जो है कोई Interest नहीं लगेगा, 15 दिन के लिए कोई Interest नहीं लग रहा कई केसेस में, कई केसेस में 18 की जगह 9, तो 9% जो है हमारा सेव हो रहा है। तो ये जो हमें इसके लिए, इसके लिए हमें जो है टाइम जो स्पेसिफाइड है उस स्पेसिफाइड टाइम पीरियड के अंदर जो है उसको फाइल करना पड़ेगा, जो टाइम पीरियड दिया गया है, क्योंकि जैसे ऐसे 9% जो है ये 18 की जगह उन्नीस जो है 18 की जगह नील जो है वो पहले 15 दिन के लिए और 18 की जगह 9 जो है वो अगले 15 दिन के लिए। तो यहाँ पे हमें बचाना है तो उस टाइम पीरियड के अंदर हमें उसको कवर अप करना पड़ेगा, नहीं तो फिर एक्सटेंशन का कहीं ना कहीं कोई फिर, फिर कोई फायदा नहीं होगा। तो हमें ये चीज़ों का बहुत ही ध्यान रखना पड़ेगा। तो all the best for the compliances. मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल देन बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।
होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Notification बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही नया अपडेट डालें आपको वो इमीडिएटली मिल जाए। Thanks for watching.